Hello students, E-Classes by Manish sir में एक बार फिर आपका स्वागत है और मैं हूं मनीष शंकर तिवारी। हम लोग देख रहे हैं पालमपुर गांव की कहानी। तो कहानी में अब तक क्या हुआ इसको मैं आपको बता दूं कि पालमपुर एक गांव है जहां पे साढ़े चार सौ के लगभग परिवार हैं। एक तिहाई परिवार अनुसूचित जाति वर्ग के हैं, उनमें अधिकांश के पास कोई ज़मीन नहीं है, मतलब वे लोग भूमिहीन मजदूर की तरह हैं, भूमिहीन श्रमिक हैं। और 240 के परिवार लगभग ऐसे हैं जिनके पास दो हेक्टेयर से कम ज़मीन है, मतलब वे खेती हर मजदूर हैं और भूमिहीन मजदूर नहीं हैं। उनके पास भूमि तो है लेकिन अपनी अपने आमदनी को बढ़ाने के लिए भी वे मजदूरी करते हैं। कुछ किसान हैं जिनके पास दो एकड़ से ज़्यादा ज़मीन है, वे मझोले किसान हैं। कुछ बड़े किसान दस हेक्टेयर से अधिक भूमि वाले हैं। भूमि स्थिर है, बढ़ नहीं रही है। जिसके पास जो ज़मीन 1960 में थी वही ज़मीन आज है। जब स्थिर भूमि है तो पैदावार बढ़ाने के लिए उन्होंने क्या किया, बहुविध फसल प्रणाली उपयोग में लाए और इसके अलावा उन्होंने हरित क्रांति के बाद आधुनिक कृषि पद्धतियों का उपयोग किया। आधुनिक कृषि पद्धतियों से पैदावार तो बढ़ गई, ये फायदा हुआ। सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि भूमि की धारित क्षमता, उपजाऊ क्षमता कम होने लगी। ये बहुत बड़ा नुकसान है। साथ ही फसलों में भी उन कीटनाशकों का असर दिखने लगा और लोगों में बीमारियां पनपने लगी। इसके बाद हमने देखा कि खेतों में श्रम की व्यवस्था कहाँ से होती है, तो देखा कि छोटे किसान अपने खेतों में खुद काम कर लेते हैं, जबकि बड़े किसान या तो छोटे किसानों को या श्रमिक जिनके पास ज़मीन नहीं है उनको ले लेते हैं। इन सारी चीज़ों में हमने उत्पादन के कारकों की अलग-अलग उपयोगिता देखी। आप लोगों ने देखा कि उत्पादन के प्रमुख तीन कारक भूमि, श्रम और पूंजी में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध कारक कौन सा है? कौन सा है बताइए? श्रम बड़ा सस्ता उपलब्ध है और पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। मतलब जनसंख्या अधिक होने के ये नुकसान है कि स्पर्धा बहुत ज़्यादा है काम को हासिल करने की और वह प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है। और ये श्रम जो उपलब्ध होता है, या तो वे श्रमिक जो हैं भूमिहीन परिवारों से हैं या छोटे किसानों के परिवारों के सदस्य यहाँ पर श्रमिक के रूप में कार्य करते हैं। इसके बाद में हम देखते हैं श्रम के विपरीत एक उत्पादन का दुर्लभ कारक क्या है? भूमि। और भूमि का वितरण किसानों में बहुत असमान तरीके से है। कई छोटे किसान हैं जो लगभग भूमिहीन मजदूरों की तरह ही जीवन यापन कर रहे हैं, उनका जीवन बहुत कठिन है और साथ ही साथ वे लोग उधार लेने के कारण कर्ज के बोझ तले भी दबे हुए हैं। अच्छा, उपलब्ध जो भूमि है किसानों के पास, तो वे उसका अधिकतम प्रयोग करने के लिए क्या करते हैं? या तो बहुविध फसल प्रणाली का उपयोग करते हैं या फिर आधुनिक कृषि पद्धतियों का प्रयोग वे खेतों में करते हैं। और आधुनिक कृषि पद्धतियों के प्रयोग में वे रासायनिक उर्वरक और कीटनाशकों का अंधाधुंध प्रयोग कर रहे हैं। जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने बताया कि पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसानों को तो अब हालत ये हो गई है कि उनको उसी भूमि से ज़्यादा उपज पाने के लिए और अधिक मात्रा में कीटनाशकों और रासायनिक खादों का प्रयोग करना पड़ रहा है और ज़मीन खराब होते जा रही है इससे। और इसका एक और नुकसान क्या हो रहा है कि खेती की आधुनिक विधियों के प्रयोग में किसान उधार के जंजाल में फंसता जा रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें रासायनिक खाद भी बाजार से खरीदना है, कीटनाशक भी बाजार से खरीदना है, उच्च उपज क्षमता वाले बीज भी बाजार से खरीदना है और कई बार तो छोटे किसानों के खेतों में नलकूप नहीं होते तो सिंचाई के लिए भी उनको किराया देना पड़ता है और इस तरह से वे उधार के मकड़ जाल में, ब्याज के मकड़ जाल में उलझते चले जाते हैं। हालांकि भूमि और पूंजी दोनों खेती के लिए बहुत मूलभूत और ज़रूरी कारक हैं, लेकिन दोनों में एक विशेषता है। भूमि एक प्राकृतिक संसाधन है जबकि पूंजी जो है वह मानवीय संसाधन है। तो पूंजी तो तैयार हो सकती है, बन सकती है, लेकिन एक बार भूमि खराब हो जाए तो दोबारा खेती के लिए उपलब्ध नहीं हो पाएगी। इसलिए कृषकों को बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है कि वो भूमि की उपजाऊ क्षमता को बनाए रखें, साथ इसके लिए उनको विशेष ध्यान देना होगा। अब चलिए हम आज के इस वीडियो के मुख्य बिंदु पर आते हैं। आज का हमारा विषय है जिसे आज हमें पढ़ना है कि किसान जो है अपनी अधिशेष फसल को या उत्पादन के करने के बाद अपने उपयोग के लिए बची फसलों को बचाने के बाद जो अधिशेष बच जाती है, मतलब जैसे मान लो 300 बोरा गेहूं खेत में हुआ, अपने घर परिवार के उपयोग के लिए 20, 25, 50 बोरा रख लिया, अब बचा 250 बोरा। उस 250 बोरे गेहूं का क्या करेंगे? तो उस अधिशेष कृषि उत्पादों को या फसलों की बिक्री कैसे करते हैं, चलिए थोड़ा सा हम उसको देख लेते हैं। मान लीजिए किसानों ने उत्पादन के तीन कारकों का प्रयोग करके अपनी भूमि में गेहूं पैदा कर लिया है, गेहूं की कटाई की जाती है और इस तरह से उसका उत्पादन पूर्ण हो जाता है। अब किसान गेहूं का क्या करते हैं? वे परिवार के उपयोग के लिए कुछ गेहूं रख लेते हैं और अधिशेष गेहूं को वे बेच देते हैं। तो सविता और गोविंद के बेटों जैसे छोटे किसानों के पास बहुत कम अधिशेष गेहूं होता है क्योंकि उनका कुल उत्पादन बहुत कम होता है। तो जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया कि खेती के लिए गेहूं बो दिया, काट लिया, काटने के बाद घर ले आए, उपयोग के लिए गेहूं बचा लिया, बचाने के बाद में उसको बेच दिया।
लेकिन एक किसान जैसे आपने देखा सविता और गोविंद, गोविंद की कहानी मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। कैसे बताया कि गोविंद किसान है, उसके पास दो हेक्टेयर से लगभग थोड़ी ज़्यादा ज़मीन थी, तीन बेटों में बराबर बांट दी। अब तीनों बेटों को अपनी जो बंटवारे में जो ज़मीन आई थी हिस्से में, उससे गुजारा करना मुश्किल हो जाता था। तो वे क्या करते, उस ज़मीन पर काम तो करते, साथ में ही वे अतिरिक्त कार्य की तलाश में भी लगे रहते। इसी तरह से सविता नाम की एक किसान है, उसकी तो एक हेक्टेयर से भी कम ज़मीन है। अब ऐसी स्थिति में उसको क्रियाशील पूंजी की भी आवश्यकता होती है, उसको खेती में सिंचाई के लिए पानी की भी आवश्यकता होती है, तो सिंचाई के लिए भी उसको पैसे देने पड़ते हैं। तो इस तरह से जो सविता उसको इस बार तीन हज़ार रुपये की क्रियाशील पूंजी की ज़रूरत थी। तो गांव का एक बड़ा किसान था तेजपाल, उसने इसको ब्याज में पैसे देने के लिए हाँ कर दिया, लेकिन एक शर्त लगाई कि चौबीस प्रतिशत के ब्याज से मैं पैसा वसूलूंगा। ब्याज की दर जो है वो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन सविता की ये मजबूरी थी कि उसको उसी दर पर पैसा उधार लेना पड़ा और उस पैसे को पटाने के लिए, ब्याज को पूरा चुकता करने के लिए उसको अतिरिक्त श्रम करना पड़ रहा था। तो वह अपने खेतों में काम करती, साथ में वो अन्य किसानों के खेतों में भी काम करती और उधारी पटाने के लिए वह उस तेजपाल के खेतों में भी उसको काम करना पड़ता था। तो ये सविता की कहानी आप लोगों ने देखी यहाँ पर। तो ऐसे सविता और गोविंद जैसे जो किसान थे, इनकी उपज कम होती और इनको पैसों की ज़रूरत पड़ती रहती थी। तो आगे चलिए हम देखते हैं कि पैसों की ज़रूरतों का जिनको ज़रूरत है वे कैसे पूर्ति करते हैं और जिनके पास अधिशेष मात्रा में पैसा बच जाता है वो उस पैसे का क्या करते हैं। तो आप लोगों ने देखा कि सविता और गोविंद जैसे छोटे किसानों के पास जो एक्स्ट्रा गेहूं था वो कम होता था, तो इसमें से भी एक बड़ा भाग परिवार की आवश्यकता के लिए वे रख लेते हैं। इसीलिए मंझोले और बड़े किसान ही बाजार में गेहूं की पूर्ति करते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास में एक्स्ट्रा गेहूं बच जाता है। आप गेहूं से लदी बाजार जाती बैलगाड़ियां देख सकते हैं। बाजार में व्यापारी गेहूं खरीदकर उसे आगे कस्बों और शहरों में दुकानदारों को बेच देते हैं। तो यहाँ पर भी वही सारी बातें बताई जा रही हैं कि बड़े किसान गेहूं एक्स्ट्रा बचा उनको बेच देते हैं। तो या तो वे गांव में ही व्यापारी आ जाता उसको बेच दें, या मंडी में जाकर बेच दें, या बड़े गांव पर जाकर, जैसे रायगंज वहाँ नज़दीकी गांव था, रायगंज में जाके बेच दिया, या फिर शाहपुर जो एक एक छोटा कस्बा है वहाँ से के किसानों को बेच दिया। तो इस तरह से या तो फिर गांव के दुकानदार को बेच दो, दुकानदार व्यापारियों को बेच देता था। तो ये चीज़ें किसके साथ में संभव थी? कुछ बड़े किसान जो थे जिनके पास में अपनी आवश्यकता का गेहूं बचाने के बाद जो बचता वो छोटे मोटे व्यापारियों को बेचकर वो उसका काम कर लेते। लेकिन जिनके पास बहुत ज़्यादा मात्रा में गेहूं बचता वो क्या करते? वो मंडियों में जाते या बड़े व्यापारियों को अपनी फसल बेचते। ऐसा ही एक किसान है तेजपाल, वो अपनी फसल का क्या कर, चलिए हम उसको समझते हैं। एक बड़ा किसान तेजपाल सिंह को अपनी पूरी भूमि से लगभग साढ़े तीन सौ कुंटल एक्स्ट्रा गेहूं मिल जाता है। तो वह अपने जो एक्स्ट्रा गेहूं हैं उसको रायगंज के बाज़ार में बेच देता है, वहाँ जाता है और बेच दिया, और इससे वह एक अच्छी खासी कमाई कर लेता है। अब सवाल ये है कि तेजपाल इस कमाई का करता क्या है? पिछले साल तेजपाल ने अधिकांश पैसा तो बैंक में जमा कर लिया था और फिर बाद में उसने इस पैसे का उपयोग सविता जैसे किसानों को कर्ज देने के लिए किया था। वो जो तेजपाल है वह अपनी कमाई को या तो बैंक में जमा करता या कर्ज के रूप में छोटे किसानों या खेतीहर मजदूरों को, भूमिहीन मजदूरों को देता। उसने बचत का उपयोग अगले मौसम की खेती के लिए कार्यशील पूंजी की व्यवस्था करने में भी किया। अब आपको कार्यशील पूंजी किसे कहते हैं इसको समझाने की ज़रूरत तो है नहीं है। कार्यशील पूंजी मतलब कच्चा माल और नगद मुद्रा। तो खेती के लिए कच्चा माल क्या हो जाएगा कार्यशील पूंजी के अंतर्गत? बीज हो गया, खाद हो गया, कीटनाशक हो गया और सिंचाई हो गई, ये हो गई कार्यशील पूंजी, साथ में नगद मुद्रा। तेजपाल सिंह बचत के पैसों से एक ट्रैक्टर खरीदने की भी योजना बना रहा है। तो इस तरह से दूसरे ट्रैक्टर से उसकी स्थिर पूंजी में वृद्धि हो जाएगी। एक ट्रैक्टर ऑलरेडी उसके पास में था पहले से, उसने एक और ट्रैक्टर की खरीदने की योजना बना ली। अब उसके पास दो ट्रैक्टर होगा, तो पहला ट्रैक्टर स्थिर पूंजी के अंतर्गत आता है, तो दूसरा ट्रैक्टर भी स्थिर पूंजी के अंतर्गत ही आएगा। स्थिर पूंजी क्यों कहलाएगी ये? इसलिए कहलाएगी क्योंकि ट्रैक्टर का उपयोग वर्षों बरस तक किया जा सकता है, ठीक है ना। तेजपाल सिंह की भांति दूसरे बड़े और मंझोले किसान भी खेती के अधिशेष कृषि उत्पादों को बेचते हैं। कमाई के एक भाग को अगले मौसम के लिए पूंजी की व्यवस्था के लिए बचा कर रखा जाता है। इस तरह की व्यवस्था अपनी ही बचतों से वे कर लेते हैं और बचत का उपयोग पशु खरीदने तथा दुकान खोलने में भी करते हैं। जैसा कि हम देखेंगे, इन सबको गैर कृषि कार्यों के लिए पूंजी कहते हैं। तो अब आप लोगों की समझ में ये चीज़ आ गई होगी कि किसानों की फसलें जब कटकर तैयार होकर बोरों में भराकर घर आ जाती हैं तो क्या करते हैं वो लोग, अपने खाने के लिए कुछ फसल को घर में रख लिया और शेष फसल को वो बेच देते हैं। अब बेचने के बाद में जो पैसा मिलता है उसको क्या करते हैं वो, या तो बैंक में जमा कर देते हैं या छोटे किसानों को या अन्य किसी को जिसको कर्ज की ज़रूरत है उनको अधिक ब्याज पर कर्ज देने का काम करते हैं। ये काम हो गया। साथ ही कई बार वे लोग स्थिर पूंजी के लिए भी काम करते हैं, जैसे तेजपाल ने ट्रैक्टर ले लिया।
ऐसे ही पालमपुर के और किसान हैं, बड़े मंझोले, वे जो पूंजी बच जाती उस पूंजी का उपयोग स्थिर पूंजी में वृद्धि के लिए करते थे। अब जो है किसान पैसा बच जाता उनके पास में एक्स्ट्रा, तो वो लोग क्या करते, या तो पशु खरीद के ले आते। पशु मतलब गाय भैंस ये खरीद लिया, क्यों खरीदते? ताकि उनका दूध लगाकर दूध, घी, खोवा, मक्खन इत्यादि बाजार में ले जाकर बेच सके और अपनी आमदनी को बढ़ा सके। ऐसा ही एक छोटा किसान था किशोर, वह खेतीहर मजदूर था, उसकी आमदनी ज़्यादा नहीं थी, तो उसने क्या किया, कहीं से एक अच्छे नस्ल की भैंस खरीद के ले आया। अब वो भैंस लगाता और उस भैंस को अपने आसपास शहरों में या शाहपुर में या रायगंज के लोगों के लिए सप्लाई करना शुरू कर दिया। तो इस तरह से उसकी आमदनी वृद्धि हो गई। मिश्री लाल नाम का एक जो किसान था उसने गुड़ बनाने की इकाई डाल ली। एक करीम नाम का बंदा है उस गांव में, उसने कंप्यूटर सेंटर खोल लिया। तो इस तरह से जो पैसे बच जाते उससे या तो वे दुकान डाल लेते, कंप्यूटर सेंटर डाल लेते, गुड़ बनाने की इकाई डाल लेते, या फिर गाय या भैंस खरीद कर उससे क्या करते, दूध का उत्पादन करते और दूध की सप्लाई करते। अच्छा, भैंस खरीदने से क्या हो जाता, भैंसा बग्घी भी तैयार हो जाती उनकी, तो उससे वो माल सप्लाई का काम भी करने लगते, मतलब गुड्स कैरियर के रूप में भी उस भैंसा बग्घी का प्रयोग किशोर जैसे लोग करने लगते थे। तो इस तरह से ये जो पूंजी फसल को बेचने के बाद बची, ये पूंजी को बचाकर उस बचत के पैसों से उन्होंने क्या किया, गुड़ खरीदने की इकाई डाली, कंप्यूटर सेंटर डाला और क्या डाला, भैंस खरीद ली। तो ये तीनों चीज़ें, गुड़ की इकाई हो या कंप्यूटर सेंटर हो या भैंस खरीदी हो, ये क्या कृषि क्रिया कहलाएगी? नहीं। कृषि क्रियाओं के उपयोग करने के बाद जो धन शेष बचा वो धन जो है, वो पूंजी जो है, गैर कृषि क्रिया के लिए लागत पूंजी बन गई। समझ में आ गया ना? कृषि क्रिया से जो उत्पादन उत्पादन हुआ, उस उत्पादन को बेचने से जो पूंजी आई वो पूंजी गैर कृषि क्रिया का, जैसे गुड़ की इकाई डालना, कंप्यूटर सेंटर डालना, डेयरी डालना, इसके लिए लागत पूंजी बन गई। तो चलिए अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि पालमपुर की गैर कृषि क्रियाएं कैसी हैं। पालमपुर में गैर कृषि क्रियाएं, डेयरी अन्य प्रचलित क्रिया। पालमपुर में कई परिवारों में डेयरी एक प्रचलित क्रिया है। लोग अपनी भैंसों को कई तरह की घास खिलाते हैं। बरसात के मौसम में उगने वाले ज्वार बाजरा चरी खिलाते हैं। जैसा कि मैंने आपको शुरुआती वीडियो में बताया था, पहले वीडियो में बताया था, क्या बताया था कि खरीफ के मौसम में ज्वार और बाजरा वो लोग लगाते हैं पालमपुर के किसान, जो पशुओं के चारे के काम में आता है। और उससे जो दूध होता है उस दूध को निकट के बड़े गांव रायगंज में बेचाते हैं।
शाहपुर शहर के जो दो व्यापारी हैं उन्होंने रायगंज में मिल्क कलेक्शन सेंटर खोल के रखा है, दूध संग्रहण केंद्र और शीतलन केंद्र, स्टोरेज भी बना रखा है उन्होंने। तो वे क्या करते हैं, आसपास के दूर दराज के जो दूध बेचने वाले आते हैं उनसे दूध ले लेते हैं और ज़रूरतमंद लोगों को शहरों और कस्बों में भेज देते हैं। तो ये इस तरह से पालमपुर के लोग अपनी अतिरिक्त आमदनी के लिए डेयरी का काम भी करते हैं। फिर इसके अलावा एक और काम करते हैं, लघु स्तरीय विनिर्माण। इस समय पालमपुर में 50 से कम लोग निर्माण कार्यों में लगे हैं। शहरों और कस्बों में बड़ी फैक्ट्रियों में होने वाले निर्माण के विपरीत पालमपुर का निर्माण छोटा है और सरल है। यहाँ पर बहुत बड़े पैमाने पर उत्पादन नहीं होता। निर्माण या विनिर्माण या उत्पादन के कार्यों में जो पारिवारिक श्रम है उसी से ही काम चल जाता है। अधिकतर जो श्रम का काम है वह खेतों में किया जाता है या घरों में। श्रमिकों को किराए से लेने की आवश्यकता नहीं पड़ती, चाहे वह गुड़ बनाने की इकाई हो, ईंट बनाने का व्यवसाय हो, या घर में बांस की टोकरियां बनाना हो, या करीम जैसे सेंटर खोलने की बात हो, कंप्यूटर सेंटर की बात हो, इनमें बहुत ज़्यादा बाहर से श्रमिक लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। हाँ, जब उत्पादन बढ़ाना होता है, कहीं से मांग अच्छी आ जाती है, तब कभी-कभार श्रमिकों को किराए से ले लिया जाता है। अब आगे हम देखते हैं पालमपुर के दुकानदार। पालमपुर में लोग व्यापार नहीं करते, मतलब पालमपुर प्रॉपर के लोग वस्तु विनिमय नहीं करते। पालमपुर के जो व्यापारी हैं वे दुकानदार हैं। दुकानदार कैसे? वे लोग शहरों से, थोक बाजारों से कई प्रकार की वस्तुएं खरीद लेते हैं और उनको गांव पर आकर बेचते हैं। इस तरह से हम देखते हैं कि गांव में छोटे जनरल स्टोर में चावल, गेहूं, चाय, तेल, बिस्किट, साबुन, टूथपेस्ट, बैटरी, मोमबत्तियां, कॉपी, पेन, पेंसिल और यहाँ तक कि कपड़े भी बिकते हैं। तो ये लोग क्या करते हैं, थोक में सामान ले आते हैं बाहर से और उनको बाहर से ला करके पालमपुर गांव में बेचते हैं। ठीक है ना, समझ में आ गया ना आपको। और अब आगे देखते हैं कि कुछ परिवार ऐसे हैं जिनका घर जो है वह बस स्टैंड के पास में है, बस स्टैंड के नज़दीक है, तो उन्होंने घर के ही एक बरामदे में छोटी दुकान खोल ली और यहाँ से खाने पीने की चीज़ें बेचते हैं, जैसे समोसा इत्यादि, आलू बंडा, लड्डू, बर्फी, पेड़ा, ये सारी चीज़ें बेचते रहते हैं। आजकल एक और अच्छी चीज़ हो गई है, परिवहन तेज़ी से विकसित होता क्षेत्र। पालमपुर और रायगंज के बीच सड़कों पर कई प्रकार के वाहन चलते हैं, ये आपने देखा। रिक्शा वाले, तांगे वाले, जीप, ट्रैक्टर, ट्रक ड्राइवर, बैलगाड़ी, भैंसा बग्घी और ये सब चलाने वाले लोग भी हैं, ये जो परिवहन सेवा में शामिल हैं। वे लोग वस्तुओं को और लोगों को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाते हैं, इसके बदले में उनको पैसे मिल जाते हैं। पिछले वर्ष कई वर्षों में परिवहन से जुड़े ऐसे लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। क्यों? क्योंकि ऑटो भी एक स्थिर पूंजी है, जीप भी एक स्थिर पूंजी है। यदि आप माल ढुलाई के लिए कोई बड़ी गाड़ी ले लेते हो, पिकअप वगैरह, तो वो भी स्थिर पूंजी है और ये लगातार कार्यशील पूंजी को पैदा करती रहती हैं। तो आप लोगों ने पालमपुर गांव की इस कहानी को बहुत अच्छे से समझ लिया होगा। क्यों? क्योंकि ये पालमपुर गांव की कहानी का अंतिम एपिसोड है। इसमें आपने खेती की क्रियाओं से आरंभ करके गैर खेती की क्रियाओं तक पहुंच गए। तो गैर कृषि क्रियाओं में आपने क्या देखा? सबसे पहले आप लोगों ने गैर कृषि क्रियाओं के अंतर्गत देखा पालमपुर के लोग पशुपालक हैं, डेयरी का काम करते हैं। फिर दूसरी आपने देखा कि विनिर्माण क्षेत्र में लगे हुए हैं, ईंट भट्टे बनाना, गुड़ बनाना इत्यादि इत्यादि का काम करते हैं। फिर आप लोगों ने देखा कि पालमपुर में कुछ दुकानदार भी, वहाँ वस्तु विनिमय नहीं होता, बार्टर सिस्टम नहीं है कि आप चना के बदले में गेहूं ले लो, दाल के बदले में चावल ले लो, ये काम नहीं है वहाँ पे। वहाँ पे पैसे दो और सामान लो। क्यों? क्योंकि पालमपुर के जो दुकानदार हैं वे व्यापारी नहीं हैं, वे सिर्फ दुकानदार हैं। वे रायगंज या शाहपुर के बड़े व्यापारियों से, थोक व्यापारियों से सामान ले आते हैं, गांव में एक छोटी सी दुकान खोल ली और उस दुकान से सामान बेचते हैं। मोमबत्ती है, कॉपी, किताब, पेन, मतलब गांव के स्तर पर जो छोटी-छोटी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है वे सारी चीज़ें पालमपुर के दुकानदार बेचते हैं। अच्छा, इसके अलावा एक और नया बिजनेस आपके गांव में भी ये शुरू हुआ होगा कि लोगों ने ऑटो खरीद लिए हैं, कुछ लोगों ने पिकअप खरीद ली है, कुछ लोगों के पास पुरानी बैलगाड़ियां हैं। तो पालमपुर चूँकि रायगंज से तीन किलोमीटर मात्र है तो लोगों को आना जाना होता है। ऐसा ज़रूरी तो है नहीं कि सारे लोगों के पास में आवागमन के साधन हो, सारे लोगों के पास मोटरसाइकिल गाड़ियाँ हों। जिनके पास नहीं है, जैसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट, कुछ लोगों ने बसें खरीद ली हैं, तो बस जो है पालमपुर से रायगंज, रायगंज से शाहपुर आना जाना करती है, तो एक परिवहन का क्षेत्र विकसित हो गया है। लोगों ने बस खरीद ली, ऑटो खरीद लिए, तो ऑटो, बस या पिकअप से लोगों का भी आना जाना हो जाता है, वस्तुओं का भी परिवहन हो जाता है और इस तरह से उन लोगों के पैसे भी बन जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हो गई गैर कृषि क्रियाएं। चलिए इस अध्याय के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो स्क्रीन पर दिख रहे हैं इनको और हल कर लेते हैं। पहला प्रश्न, गुड़ बनाने की इकाई लगाने में कितनी पूंजी की ज़रूरत होगी, ये आपको आकलन करना है, ठीक है ना, कि गुड़ अगर हमें तैयार करना है तो लगभग कितने पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। दूसरा, गांवों में और अधिक गैर कृषि क्रियाओं को आरंभ करने के लिए क्या किया जा सकता है, ये आपको सोचना है। अभी तक मैंने आपको चार गैर कृषि क्रियाएं बताई, डेयरी, दुकानदारी, ऑटो वगैरह चलाने की और एक विनिर्माण, ईंट भट्टे इत्यादि की। इसके अलावा कोई और गैर कृषि क्रिया है क्या? चलिए एक क्लू मैं दे देता हूँ, कंप्यूटर सेंटर डालना। इसके अलावा अब आपको बताना है। तीसरा, आपके क्षेत्र के गैर कृषि उत्पादन कार्यों की सूची बनाइए। आपके गांव में खेती के अलावा और ऐसे कौन-कौन से काम हैं जो गैर कृषि कार्य कहलाते हैं, उनकी सूची बना लीजिए। चौथा प्रश्न, मंझोले और बड़े किसान खेती से पूंजी कैसे प्राप्त करते हैं? बहुत आसान क्वेश्चन है, आप इसका आंसर दे लेंगे। डेयरी फार्म संचालन हेतु रूपरेखा लिखिए।
यदि आपको डेयरी फार्म खोलना हो तो आप उसके लिए क्या करेंगे, उसकी रूपरेखा आप लिख दीजिए, ठीक है ना। तो इस तरह से आज हमारा पालमपुर गांव की कहानी समाप्त होती है। इस गांव की कहानी सुनकर आप क्या सीखे या क्या जाने? आपने खेती की क्रियाओं को जाना और गैर कृषि क्रियाओं को जाना, मतलब कृषि क्रिया और गैर कृषि क्रियाओं को जाना, उत्पादन के कारक जाने, प्रमुख संगठन, उत्पादन के संगठन के अंतर्गत प्रयुक्त होने वाले प्रमुख कारक कौन-कौन, भूमि, श्रम और पूंजी, भौतिक पूंजी के दो प्रकार जाने, मानव पूंजी को समझा। ये सारी चीज़ों को आप बहुत अच्छे से समझ चुके हो। चलिए अब हम इस पालमपुर गांव की कहानी को यहीं विराम देते हैं और आप लोगों से ये कहेंगे कि जिन लोगों ने अभी पालमपुर गांव की कहानी बहुत अच्छे से नहीं समझ पाए हैं, वे इस कहानी के चारों वीडियो को एक बार फिर से देख लें। चलिए आप लोग देखिए E-Classes by Manish Sir और मुझे आज्ञा दीजिए। जय हिंद।